हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। तो आज हम बात करेंगे CrPC चैप्टर 31 में, ठीक है, जहाँ पे क्रिमिनल मामलों का अंतरण से संबंधित यहाँ पे बताया गया है, यानी कि ये मामला है या फिर अपील है उसको आप कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, कहाँ पे आवेदन किया जाएगा, कैसे, कौन कौन आवेदन कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे इस केस लॉ के माध्यम से ये पूरा चीज़ कन्वर्ट कवर करने वाले हैं, तो बने रहिए एंड तक हमारे साथ, और यदि आपको पसंद आता है एक लाइक जरूर करिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
धारा 406 अब ये दो चीज़ों को बात करती है, दो चीज़ों को डील करती है, ठीक है। पहला तो जो मामले आते हैं, मामले कौन से, जैसे ट्रायल कोर्ट में मामला आया, और दूसरा कि आपने ट्रायल कोर्ट से सब कुछ कंप्लीट होने के बाद आपने अपील की, ठीक है। तो दो चीज़ें आई, एक तो पहला मामला आ गया और दूसरा अपील। अब इन दोनों में से कोई भी यदि ट्रांसफ़र करने की बात आती है, एक कोर्ट से दूसरे कोर्ट में ट्रांसफ़र करने की बात आती है, तो आप सुप्रीम कोर्ट में 406 के तहत आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जब सुप्रीम कोर्ट को लगेगा कि न्याय के उद्देश्यों के लिए ज़रूरी है तभी वह करेगा, ठीक है। अगर एंड्स ऑफ जस्टिस के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि ट्रांसफ़र किया जाए, यहाँ पे कोई ऐसा कारण नहीं है विशेष, तो यहाँ पे क्या है, ट्रांसफ़र नहीं किया जाएगा, पहली चीज़। और दूसरी चीज़, तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट को पावर दी गई, आपको पता ही है 406 में। तो यहाँ पे पहला क्लोज पढ़ते हैं कि जब कभी उच्चतम न्यायालय को यह प्रतीत कराया जाता है, ठीक है, तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट को स्वयं से यहाँ पे कोई सपना नहीं आ रहा है, ठीक है, कि यहाँ पे मामले को ट्रांसफ़र किया जाए। यहाँ पे क्या है कि उसको कराया जाता है, प्रतीत ऐसा कराया जाता है, कौन कराएगा यहाँ अब सब क्लॉज 2 में हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इसको पढ़ते हैं। तो न्याय के उद्देश्यों के लिए यह समीचीन है, ठीक है, एंड्स ऑफ जस्टिस के लिए ये जरूरी है कि जो मामला आया है या फिर अपील आई है उसको एक कोर्ट से दूसरे कोर्ट में ट्रांसफ़र करना चाहिए। तो वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट क्या करेगा, ये आदेश कर सकता है कि जब तक ये निदेश या फिर तब वह निर्देश दे सकता है कि कोई विशिष्ट मामला या अपील क्या किया जाए, जो मामला है या फिर अपील है उसको क्या किया जाए, एक उच्च न्यायालय से दूसरे हाई कोर्ट, यानी कि एक उच्च न्यायालय एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट में क्या किया जाए, ट्रांसफ़र किया जाए, ठीक है। या फिर उच्च न्यायालय के अधीनस्थ दंड न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय के अधीनस्थ किसी सामान्य वरिष्ठ अधिकारिता व दूसरे खंड को तो यहाँ पे ट्रांसफ़र किया। मान लीजिए एग्जाम्पल समझते हैं कि यहाँ पे हाई कोर्ट है, ठीक है, और एक हाई कोर्ट यहाँ पे है, एक राजस्थान को मान लीजिए हाई कोर्ट है और दूसरा है यहाँ पे महाराष्ट्र का हाई कोर्ट आ गया। तो यहाँ पे क्या हुआ कि यहाँ पे न्यायिक उद्देश्यों के लिए, एंड्स ऑफ जस्टिस के लिए यहाँ पे आवेदन किया जाता है सुप्रीम कोर्ट में कि यह जो मामला आया है या फिर अपील आई है उसको क्या किया है, ट्रांसफ़र किया जाए।
तो सुप्रीम कोर्ट क्या कर सकती है, एंड्स ऑफ जस्टिस के लिए इस हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र कर सकती है, या फिर हाई कोर्ट के निचले जो कोर्ट्स होती है, जैसे सेशन कोर्ट है, ठीक है, इस हाई कोर्ट में है और एक सेशन कोर्ट यहाँ पे इस हाई कोर्ट के अधीनस्थ है, तब यहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट है उसको प्रतीत कराया जाता है कि यहाँ पे जो सेशन में मामला चल रहा है इसको कहाँ ट्रांसफ़र किया जाए, इस हाई कोर्ट के जो अधीनस्थ सेशन न्यायालय है उसको ट्रांसफ़र किया जाए, ठीक है। लेकिन जब यहाँ ट्रांसफ़र किया जाएगा सेशन टू सेशन, यहाँ पे समान यहाँ पे न्यायालय होना चाहिए, ठीक है, उसकी रैंकिंग समान होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि सेशन से क्या कर दिया है मजिस्ट्रेट के पास ट्रांसफ़र करी, यहाँ पे ऐसा नहीं, सेशन से सेशन में होगा ट्रांसफ़र, हाई कोर्ट से हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र होगा, तो ये हाई कोर्ट यहाँ पे ट्रांसफ़र करने की बात आता है, पहली चीज़। अब दूसरा चीज़ यहाँ पे बात करें कि जैसे यहाँ पे मामले और अपीलों को ट्रांसफ़र हो रहा है, ठीक है, दो चीज़ यहाँ पे आ रही है, मामला और अपील। अब मान लीजिए एक क्वेश्चन है कि जैसे कि एक थाना है, ठीक है, जैसे बिहार का थाना है और यहाँ पे एक मुंबई का थाना है। अब यहाँ पे क्या है, इस थाने में एफ I R दर्ज होती है, तो यहाँ पे क्या आवेदन आप कर सकते हैं 406 के तहत कि इस एफआईआर को जो यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन सारी चल रही है इसको इस थाने में ट्रांसफ़र किया जाए 406 के तहत, ठीक है, इस जो इन्वेस्टिगेशन है इस थाने में पूरे ट्रांसफ़र कर दी जाए, ऐसा हो सकता है? तो ऐसा नहीं हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने कई जजमेंट्स में बताया है कि आप एफआईआर को यहाँ पे ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं, ठीक है। एक जो थाना है, एक थाने से दूसरे थाने में एफआईआर को या इन्वेस्टिगेशन को जो वहाँ पे जांच होती है, ठीक है, अन्वेषण होता है, उसको आप ट्रांसफ़र करने के लिए 406 के तहत आवेदन नहीं कर सकते। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे 406 के तहत इसको ये पूरा प्रोसेस नहीं कर सकता है। किसके लिए? ये एफआईआर को यहाँ पे दूसरे थाने में करने के लिए। अब इससे रिलेटेड एक केस मैं बता देता हूँ, ठीक है, ये दूसरा वाला केस जो है, ठीक है, रिया चक्रवर्ती वर्सेस बिहार सरकार 2020 का मामला है। अब ये आपने देखा होगा सुशांत सिंह राजपूत वाला जो केस चल रहा था, उसमें क्या हुआ था कि यहाँ पे जो एफआईआर की गई थी बिहार सरकार के द्वारा, यहाँ पे पटना में की गई थी, ठीक है, वहाँ से जो एफआईआर की गई थी तो वहाँ से उस थाने से ट्रांसफ़र करने के लिए मुंबई में, ठीक है, मुंबई में ट्रांसफ़र करने के लिए उस एफआईआर को क्या किया गया था, रिया चक्रवर्ती के द्वारा यहाँ पे आवेदन किया गया था 406 के तहत, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, कहा कि आप इस 406 के तहत ये जो पूरा एफआईआर है इसको यहाँ से ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता। ऐसा नहीं कि एक थाने में वहाँ पे क्या हुआ एफआईआर हुई और यहाँ पे जो पूरा इन्वेस्टिगेशन है दूसरे थाने के जो पुलिस है उसको वो करें, ऐसा नहीं हो सकता। यहाँ पे 406 के तहत इसको ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं, ये बोला गया था यहाँ पे रिया चक्रवर्ती वैसे बिहार सरकार वाले में, ठीक है। और किसका इस केस का अनुसरण किया गया था, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था रामचंद्र सिंह सागर वर्सेस तमिलनाडु सरकार 1978 का केस था, इसी का क्या किया था, अनुसरण किया था, साइट किया था इस जजमेंट को, इसी के आधार पर रिया चक्रवर्ती वाले में क्या जो आवेदन किया गया था उसको डिसमिस कर दिया गया था, खारिज कर दिया गया था।
अब एक केस और था, ठीक है, इससे रिलेटेड नहीं है, Rajkumar Sabu versus Sabu trade private limited 2021। अब इसमें क्या बोला गया था कि यदि मान लीजिए आप किस कारण से ट्रांसफ़र करवाना चाहते हैं केस को, कि आपको भाषा समझ में नहीं आ रही है, ठीक है, कि यहाँ पे अब यहाँ तमिल बोला जा रहा है, तमिल यहाँ पे मुझे समझ में नहीं आती, तो इसलिए आप क्या करें, महाराष्ट्र मराठी वाले में भेज दें या फिर दूसरे किसी हाई कोर्ट में भेज दें, ऐसा नहीं होगा। यहाँ पे कहा गया था राजकुमार साबू वाले केस में कि मातृभाषा की कठिनाई के आधार पर केस को ट्रांसफ़र नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे भाषा के आधार पर कोई ट्रांसफ़र नहीं किया जाएगा केस को, चाहे मामला हो चाहे अपील हो कोई भी हो, ठीक है। ये राजकुमार साहू वाले में कहा गया था ये। और बाकी रिया चक्रवर्ती वाले में क्या क्या कहा गया था कि जो एफ I R है उसको ट्रांसफ़र कर नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो I hope ये दोनों केस आपको समझ में आए होंगे। ये 2021 का मा-, मामला है और ये 2020 का रिसेंट के जजमेंट्स हैं दोनों, आप इसको नोट्स कर सकते हैं, ठीक है। अब ये तो बात होगी कि एक कोर्ट से दूसरे कोर्ट में ट्रांसफ़र हो जाएगा। अब दूसरा आता है यहाँ पे कि आवेदन कौन करेगा, यानी कि मामले को ट्रांसफ़र तो करना है लेकिन स्वयं तो करेगा नहीं यहाँ पे, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट की मुझे चलो ठीक है ऐसा लगता है कि इस केस को ट्रांसफ़र करना चाहिए दूसरे कोर्ट में, तो यहाँ पे ट्रांसफ़र कर दें, नहीं ऐसा नहीं कर सकते, यहाँ पे इसमें पावर नहीं दी गई है यहाँ पे। तो यहाँ पे बताया गया कि उच्चतम न्यायालय भारत के महान्यायवादी या हितबद्ध पक्षकार के आवेदन पर ही ऐसा क्या करेगी, इस धारा के अधीन कार्य कर सकता है। इस आवेदन पर ही सिर्फ दोनों यहाँ पे बताए गए, महान्यायवादी या हितबद्ध पक्षकार, और इसके साथ ही ये क्या कर सकता है, राज्य का महाधिवक्ता है वो भी कर सकता है, ठीक है। तो महान्यायवादी या हितबद्ध पक्षकार क्या करेगा, आवेदन करेगा कि मामले को ट्रांसफर कर लिया जाए। अब यहाँ पे हितबद्ध पक्षकार कौन होती है, क्या हितबद्ध पक्षकार या इंटरेस्टेड पार्टी में राज्य आती है, यानी कि राज्य को अगर करना है मामले को ट्रांसफ़र करवाना चाहती है तो क्या यहाँ पे हितबद्ध पक्षकार हो सकता है। तो यहाँ पर ये केस में बताया गया था इच्छुक व्यक्ति यानी कि जो हितबद्ध पक्षकार है के अंबाझगन, के अंबाझगन वर्सेस पुलिस अधीक्षक एंड अदर्स के यहाँ मामला था। इसमें कहा गया था कि जो स्टेट है, ये राज्य है, वो भी हितबद्ध पक्षकार के अंतर्गत आएगी, ठीक है। तो ये एक केस है, आप इसको नोट कर सकते हैं। आप इसका नाम बस जज, इसका साइटेशन ध्यान नहीं था, ठीक है, इसलिए मैंने इसे नाम लिखा है। नाम ही इंपॉर्टेंट है, आप नाम बस लिखेंगे तब भी चल जाएगा यहाँ पे। तो फिर से पढ़ते हैं इसको कि उच्चतम न्यायालय के भारत के महान्यायवादी, महान्यायवादी को कहाँ पर ये बताया गया है, तो महान्यायवादी को आपको बताया गया है जो हमारा भारत संविधान है उसके आर्टिकल 76 में, ठीक है। तो 76 क्या बात करता है कि भारत का महान्यायवादी अपॉइंटमेंट के बारे में करता है, ठीक है। और साथ ही 88, आर्टिकल 88 में क्या बताया गया है कि महान्यायवादी के क्या अधिकार होंगे, ठीक है। 88 में अधिकार बताए गए महान्यायवादी के, और अपॉइंटमेंट्स वगैरह के बारे में कहाँ बताया गया है 76 में।
तो महान्यायवादी या हितवत पक्षकार के आवेदन पर ही इस धारा के अधीन कार्य कर सकता है। कौन? उच्चतम न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट। और ऐसा प्रत्येक आवेदन समावेदन द्वारा किया जाएगा, यानी कि जो आवेदन किया जाएगा उसमें सारी फॉर्मेलिटी जो जो चीज़ होती है वो सारी चीज़ होनी चाहिए। जो उस दशा में के सिवाय जबकि आवेदक भारत का महान्यायवादी राज्य का महाधिवक्ता है, शपथ पत्र या प्रतिज्ञान द्वारा समर्पित होगा। अब यहाँ पे इसका मतलब क्या है कि ये जो आवेदन किया जा रहा है, जो यदि मान लीजिए जो केस को ट्रांसफ़र करने का आवेदन किया गया है और आवेदक कौन है, भारत का महान्यायवादी है या फिर राज्य का महाधिवक्ता अटॉर्नी जनरल एडवोकेट जनरल है, ठीक है। ये दो लोग अगर यहाँ पे केस ट्रांसफ़र करने की बात करते हैं, यहाँ पे आवेदन करते हैं, तो उनका कोई शपथ पत्र नहीं लगेगा, ना ही प्रतिज्ञान किया जाएगा। लेकिन यदि मान लीजिए इंटरेस्टेड पार्टी अदर कोई पर्सन आता है, तब यहाँ पर क्या होगा कि एक शपथ पत्र भी लगेगा। सिर्फ दो लोगों को छूट है, किसको? एक तो महान्यायवादी, दूसरा राज्य का महाधिवक्ता। इन दोनों को छूट है कि आप क्या करें, इसको इनका शपथ पत्र नहीं लगेगा और मामले को ट्रांसफ़र करने की एप्लीकेशन लगा सकते हैं ये, ठीक है। दूसरी चीज़ ये होगी। अब यहाँ तक पता चल गया कि आवेदन कौन करेगा सुप्रीम कोर्ट में। तीसरा आता है कि जहाँ इस धारा द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करने के लिए कोई आवेदन खारिज कर दिया जाता है, वहाँ यदि उच्चतम न्यायालय की यह राय है कि आवेदन तुच्छ या तंग करने वाला था, तो वह आवेदक को आदेश दे सकता है कि उस पर एक हज़ार रुपये चांदी कितनी राशि का जितनी न्यायालय उस मामले में परिस्थिति में समुचित समझे प्रतिकर के तौर पर। यानी कि यहाँ पे यदि मान लीजिए आवेदन खारिज कर दिया जाता है, आवेदन ट्रांसफ़र करने का किया गया, ठीक है, जब ट्रांसफ़र करने के लिए अब केस को यहाँ पे आवेदन किया गया सुप्रीम कोर्ट में, अब सुप्रीम कोर्ट ने क्या कर दिया, उसको खारिज कर दिया, उस केस, उस आवेदन को डिसमिस कर दिया। तब यहाँ पे क्या है कि यदि सुप्रीम कोर्ट की राय है, सुप्रीम कोर्ट को ऐसा लगता है कि जो यहाँ पे आवेदन किया गया था वो तंग करने वाला था, ठीक है, तुच्छ यहाँ पे तुच्छ या तंग करने वाला आवेदन था, तो उसको जिसने आवेदन किया था यानी जो आवेदक था उस पर एक हज़ार रुपये तक का जुर्माना लगाया जा सकता है, ठीक है, एक हज़ार से अधिक नहीं होगा, एक हज़ार रुपये तक ही इसमें जुर्माना लगाने की बात की गई है। तो ये हो गया आपका सुप्रीम कोर्ट के द्वारा मामले का ट्रांसफ़र। अब यहाँ पे एक, अब एक और चीज़ ध्यान रखिएगा, ये यहाँ पे CrPC में है, ठीक है, मामले को ट्रांसफ़र करने की बात आ रही है। अब यहाँ पे एक और आर्टिकल आता है आपका, ठीक है, 222। अब दो सौ, दो सौ बाईस से पहले एक और आर्टिकल देखते हैं, ठीक है, आर्टिकल 139 ए। वो 139 ए क्या बात करता है कि कुछ मामलों के अंतरण के बारे में सुप्रीम कोर्ट की पावर बताती है, ठीक है। तो यहाँ पे यदि मान लीजिए किसी हाई कोर्ट में या फिर एक से अधिक हाई कोर्ट में कोई ऐसे मामले पेंडिंग है, ठीक है, जिसमें क्या है विधि का कोई ऐसा प्रश्न उत्पन्न हो रहा है, तब वहाँ पे क्या किया जाएगा, उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट क्या करेगा, या तो स्वयं से उस मामले को अपने पास मंगा सकता है, या फिर क्या करेगा, जो भारत के महान्यायवादी हैं या फिर किसी ऐसे मामले में किसी पक्षकार के द्वारा यदि आवेदन किया जाता है उस पर न्यायालय का समाधान हो जाता है, तब यहाँ पे क्या करेगा, सुप्रीम कोर्ट अपने पास उस मामले को मंगा सकता है और स्वयं उस मामले को निपटा सकता है।
ठीक है, ये 139 ए हो गए सुप्रीम कोर्ट के बारे में। उसी प्रकार से आप देखेंगे आर्टिकल 228, आर्टिकल 228 क्या बात करता है, हाई कोर्ट को यहाँ पे पावर देता है आर्टिकल 228, यानी कि कुछ मामलों को उच्च न्यायालय को अंतरण। जब हाई कोर्ट देखेगा कि उसके अधीनस्थ किसी न्यायालय में कोई ऐसा केस आया है जिसमें क्या है कि विधि के संविधान के निर्वचन के बारे में कोई ऐसा प्रश्न उत्पन्न हुआ है, तब वो क्या करेगा, उसको अपने पास मंगा सकता है और क्या करेगा, या तो स्वयं निपटाएगा, ठीक है, या उसका, उस प्रश्न का अवधारण कर सकेगा और उक्त जो भी प्रश्न है उसको अवधारित करेगा। यहाँ पे हाई कोर्ट की पावर बता दी गई 228 में। अब ये तो हो गया केसों का ट्रांसफ़र करना। अब यहाँ पे यदि मान लीजिए जो जजेस के ट्रांसफ़र होते हैं, यानी एक जो हाई कोर्ट है, एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट में जजेस का ट्रांसफ़र की बात आती है तो आर्टिकल 222 में है, ठीक है, इसको ही आप ध्यान रखिएगा। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि पहले, इससे पहले आपने जो आर्टिकल पढ़ा अभी 228 और 139 ए, सेम इसी से रिलेटेड मैं यहाँ पे अंतरण से ही, इसलिए मैंने पढ़ा दिया, ठीक है। अब यहाँ पे बात करें 407 की, अभी तो आपने पढ़ा सुप्रीम कोर्ट की पावर्स, अब यहाँ पे बात करें हाई कोर्ट की पावर, ठीक है। तो मामलों और अपीलों को अंतरित करने की उच्च न्यायालय की शक्ति 228 जैसे अभी पढ़ा था ना हाई कोर्ट की पावर आर्टिकल 228, उसी प्रकार से यहाँ पे 407 CrPC में भी यहाँ पे दिया गया है। तो जब कभी न्यायालय को यह प्रतीत कराया जाता है तो आपको ध्यान रखिएगा, पहले ही भी जब सुप्रीम कोर्ट को पास यहाँ पे अंतरण करने के लिए आवेदन किया जा रहा था तो वहाँ पे प्रतीत कराया जाता था, खुद से नहीं कर रहा था। लेकिन ये, और यहाँ पर भी क्या है, हाई कोर्ट को भी प्रतीत कराया जाता है कि यहाँ पे क्या है कि उसके अधीनस्थ किसी दंड न्यायालय में रिज और पक्षपात रहित जांच विचारण नहीं हो सकता है उस मामले में। पहली कंडीशन क्या आ गई कि उसके अधीनस्थ जो भी कोर्ट है उसमें कोई ऐसा मामला पेंडिंग है जिसमें कि फेयर ट्रायल नहीं हो सकता है। अब फेयर ट्रायल नहीं हो सकता तो वहाँ पे क्या है, फेयर जजमेंट भी नहीं होगा। तो वहाँ पे क्या करता है, और दूसरा कंडीशन आता है कि ये किसी असाधारण कठिन विधि प्रश्न उठने की संभाव्यता है, ठीक है ना। पहले कंडीशन क्या है कि फेयर ट्रायल नहीं हो रहा है, फेयर यहाँ पे जजमेंट नहीं हो पा रहा है। दूसरा आता है कि कोई कठिन विधि का प्रश्न उत्पन्न होने वाला है, तो, तो हाई कोर्ट को ऐसा लगता है, ठीक है, प्रतीत कराया जाता है। तीसरा आता है कि इस धारा के अधीन आदेश इस संहिता के किसी उपबंध द्वारा अपेक्षित है या पक्षकारों या साक्षियों के लिए साधारण सुविधाप्रद होगा या न्यायिक उद्देश्यों के लिए समीचीन है, ठीक है। पहला तो फेयर ट्रायल, दूसरा विधि के प्रश्न उठ रहे हैं, और तीसरा आ रहा है कि एंड ऑफ एंड्स ऑफ जस्टिस, यानी कि न्यायिक उद्देश्यों के लिए है या फिर पक्षकारों या साक्षियों के साधारण सुविधा के लिए सही रहेगा, तो वहाँ पे क्या किया जाएगा, तो वो आदेश दे सकता है।
कौन दे रहा है यहाँ पे आदेश? हाई कोर्ट आदेश दे रहा है। अब क्या आदेश दे रहा है, अब यहाँ पे नीचे बताया गया है। तो पहला आता है यहाँ पर कि किसी अपराध की जांच या विचारण किसी ऐसे न्यायालय द्वारा किया जाए जो धारा 177 से 185 तक के अधीन तो अर्हित नहीं है। यानी कि आप देखेंगे CrPC की 177 से लेकर आगे भी जितने धाराएं बताई गई, ठीक है, जैसे यहाँ पे 177 से लेकर 185 तक की बताया गया है। तो यहाँ पर क्या है कि जनरल चीज़ ये बताई गई है कि किसका जुरिस्डिक्शन कहाँ पे होगा। यदि कोई ऑफेंस कमिट होता है किसी स्थान पर तो वहाँ पर अपराध, उस अपराध का विचारण कहाँ पर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे कैसे किया जा रहा है अब मामले को, जैसे यहाँ पे एक सेशन कोर्ट है, ठीक है, अब यहाँ पे इसकी अधिकारिता में एक अपराध हुआ है। अब लेकिन यहाँ पे क्या है कि जो पक्षकार हैं वो कहते हैं कि मुझे इस सेशन कोर्ट में क्या करवाना है, इसकी जांच करवानी है, ठीक है, जांच विचारण करवाना है, मामले को ट्रांसफ़र करवाना है। तो जनरल प्रिंसिपल क्या है कि जहाँ पे अपराध हुआ है वहीं पे ट्रांस ट्रायल चलेगा, लेकिन इन सब जस्टिस के लिए क्या किया जा सकता है, इसको ट्रांसफ़र किया जा सकता है यहाँ पर। तो यहाँ पे जब सेशन न्यायालय के पास आता है, ये तो जो सेशन न्यायालय है ये तो क्वालिफाइड नहीं है ना, लेकिन सक्षम है। क्वालिफाइड नहीं है का मतलब कि ये इसके जुरिस्डिक्शन में अपराध नहीं हुआ है, लेकिन यहाँ पे क्या है कि हाई कोर्ट ट्रांसफ़र कर सकता है कि भैया एक काम करो, सक्षम तो हो ना, तो यहाँ पे क्या करो, आप ही इसका ट्रायल करो, ठीक है। पहला कंडीशन, पहला आदेश तो ये कर सकता है। दूसरा आता है कि कोई विशिष्ट मामला या अपील या मामलों का अपील या अपीलों का बार, यानी कि अपील में ना एक से अधिक है, बंच ऑफ अपील्स है, ठीक है, तो उसके क्या किया जा सकता है, प्राधिकार के अधीन किसी दंड न्यायालय किससे इसे समान या वरिष्ठ अधिकारिता वाले किसी अन्य दंड न्यायालय को अंतरित कर दिया जाए। यानी कि एक जो जैसे मजिस्ट्रेट का कोर्ट है, ठीक है, अब एक मजिस्ट्रेट के कोर्ट से दूसरे मजिस्ट्रेट के कोर्ट में यहाँ पे ट्रांसफ़र किया जा सकता है। तीसरा आता है कि कोई विशिष्ट मामला सेशन न्यायालय को विचारण सुपुर्द कर दिया जाए, यानी कि मजिस्ट्रेट के पास मामला है और उसको क्या किया जाए, कमिट कर दिया जाए किसके पास, सेशन न्यायालय के पास, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो सकता है। फोर्थ पॉइंट आता है कोई विशिष्ट मामला अब यह अपील स्वयं उसको अंतरित कर दिया, यानी कि अब यहाँ पे हाई कोर्ट अपने पास मंगा रहा है, ठीक है। हाई कोर्ट क्या कर रहा है कि भैया एक काम करो, जो मामला आया ना वो हमारे पास ही सेंड कर दो, यानी हमारे पास भेज दो, उसका भी निपटारा भी हम ही करेंगे, ठीक है, किसी की और की बस की बात ना है। ये हो गया। इतने सारे ऑर्डर्स कर सकता है किसी को ट्रांसकेश को ट्रांसफ़र करने के लिए, या तो दूसरे कोर्ट को कर देगा या फिर स्वयं को करेगा, भैया हमको भेज दो ये पूरा मामला। ये हो गई आपके हाई कोर्ट के पावर्स, यानी ट्रांसफ़र करने की बात आती है। अब यहाँ पे दूसरा क्लॉज क्या कहता है, सब सेक्शन टू, उच्च न्यायालय निचले न्यायालय की रिपोर्ट पर या हितवत पक्षकार के आवेदन पर या स्वप्रेरणा पर कार्रवाई कर सकता है।
अब यहाँ पे जब से सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया था, उसको प्रेरणा से यहाँ पे नहीं मंगा सकता था। अब यहाँ पे क्या कर रहा है हाई कोर्ट, हाई कोर्ट को ऐसा लगता है कि स्वप्रेरणा से भी आवेदन मंगा सकता है मामले को। यहाँ पे कितनी चीज़ें बताई गई हैं। पहला तो है कि निचली कोर्ट की रिपोर्ट आती है कि इस मामले को ट्रांसफ़र किया जाए तो ट्रांसफ़र कर सकता है। दूसरा आता है कि हित पर, हितवत पक्षकार के आवेदन पर, यानी कि जो इंटरेस्टेड पार्टी है वो क्या कर रही है, आवेदन कर रही है, तब यहाँ पे किया जा रहा है जो उपधारा एक ही कार्रवाई, या फिर स्वप्रेरणा से स्वयं, यानी हाई कोर्ट स्वप्रेरणा से क्या कर रहा है, मामले को अपने पास मंगा रहा है या फिर कहीं और ट्रांसफ़र कर रहा है। ये तीन चीज़ें हो गई, या तो स्वप्रेरणा से स्वमोटो कर सकता है, या हितपथ पक्षकार, या फिर न्यायालय के रिपोर्ट पर यहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकता है। परंतु किसी मामले को एक ही सेशन खंड के एक दंड न्यायालय से दूसरे दंड न्यायालय को अंतरित करने के लिए आवेदन उच्च न्यायालय से तभी किया जाएगा जब ऐसा अंतरण करने के लिए आवेदन सेशन न्यायाधीश को कर दिया गया है और उसके द्वारा नामंजूर कर दिया गया है। अब यहाँ पे क्या है, जैसे एक सेशन न्यायालय है, अब इसके अंतर्गत कई मजिस्ट्रेट काम कर रहे हैं। अब यहाँ पे क्या है कि एक यहाँ से मामले को क्या करना है, ट्रांसफ़र करना है, ठीक है, एक दंड न्यायालय से दूसरे दंड न्यायालय में ट्रांसफ़र करना है। तब यहाँ पे क्या किया जाएगा, अब हाई कोर्ट में अंतरण के लिए जो आवेदन किया जाना है वो तभी किया जाएगा जब यहाँ से सेशन के द्वारा उसको नामंजूर कर दिया, खारिज कर दिया गया। यानी कि आपने पहले कहा किया, सेशन न्यायालय में किया है आवेदन और वहाँ से खारिज हो गया कि इस मामले को ट्रांसफ़र नहीं होना है, तब यहाँ पे क्या कर सकते हैं, उसके बाद आप हाई कोर्ट जाएंगे। ये किसकी बात कर रहा है, जब एक ही सेशन खंड के अंतर्गत यह बात हो, ठीक है, कि एक ही सेशन के अंदर कई मजिस्ट्रेट है, उसमें एक मजिस्ट्रेट से दूसरे मजिस्ट्रेट के पास ट्रांसफ़र करना, तब यहाँ पे क्या नहीं किया जाएगा इसको, जब तक आप सेशन न्याय उसको नामंजूर नहीं किया जाए तब तक आप हाई कोर्ट के पास नहीं जा सकते हैं। ये हो गई आपकी। थर्ड आता है कि उपधारा एक के अधीन आदेश के लिए प्रत्येक आवेदन समावेदन द्वारा किया जाएगा, जो उस दशा के सिवाय जिस आवेदक राज्य का महाधिवक्ता शपथ पत्र प्रतिज्ञान दो, जैसे कि उसमें हमने पढ़ा था ना कि अटॉर्नी जनरल भी कर रहा था, महाधिवक्ता भी उसको छूट मिल रही थी, उस प्रकार से यहाँ पे ये क्या है, हाई कोर्ट के अंतर्गत है, इसलिए राज्य का महाधिवक्ता बस है। तो राज्य का महाधिवक्ता को यहाँ पे छूट मिली हुई है कि आपका शपथ पत्र नहीं लगेगा यदि आप आवेदन करते हैं, ठीक है। इसके अलावा यदि कोई व्यक्ति आवेदन करता है तो उसके पास उसके साथ शपथ पत्र लगेगा, प्रतिज्ञान होगा उसका, ठीक है, वो तो वगैरह सारी चीज़ यहाँ पे की जाएगी। फोर्थ पॉइंट आता है कि जब ऐसा आवेदन कोई अभियुक्त व्यक्ति करता है, अब यहाँ पे कौन कर रहा है आवेदन, जो एक्यूज्ड पर्सन है जिसके खिलाफ आप चार्ज लगाए, ठीक है ना, आप जिसको यहाँ पे आप अपराधी बनाया गया है, ठीक है, अभियुक्त बनाया गया है, अब वो क्या कर रहा है, आवेदन कर रहा है, तब उच्च न्यायालय उसे निर्देश दे सकता है कि वह किसी प्रतिकर के संदाय के लिए जो उच्च न्यायालय उपधारा सात के अधीन अधिनियमित करे, प्रतिभूओं सहित बंद रहित निष्पादित करे, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या है, श्योरिटी के साथ भी श्योरिटी के बिना भी क्या किया सकता है, बंद पत्र निष्पादित करवाया जा सकता है हाई कोर्ट के द्वारा, जो उपधारा सात के अधीन है।
उपधारा सात के दिन उसमें भी एक हज़ार का ये है, ठीक है ना, अभी हम पढ़ेंगे। ऐसा आवेदन करने वाला प्रत्येक अभियुक्त लोक अभियोजक को आवेदन के लिखित सूचना उन आधारों की प्रतिलिपि सहित देगा जिन पर वह किया गया है, और आवेदन गोड़ागुड़ पर तब तक नहीं जाया जाएगा, आदेश नहीं किया जाएगा जब तक कि इसी सूचना के दिए जाने के आवेदन की सुनवाई के बीच कम से कम चौबीस घंटे न बीत गए हों। ठीक है, जब आवेदन किया गया है और आवेदन की सुनवाई के बीच, ठीक है, जब पहला तो अब यहाँ पे आवेदन कौन कर रहा है, अभियुक्त कर रहा है। जब अभियुक्त आवेदन कर रहा है ना, तो उसके पहले क्या करेगा, लोक अभियोजक को सूचित करेगा। अब लोक अभियोजक को सूचित करने के बाहर में यहाँ पे चौबीस घंटे जब तक नहीं हो जाएंगे ना सूचना की, तब तक उसकी सुनवाई नहीं की जाएगी। ये हो गया आपका। उसके बाद सिक्स पॉइंट आता है आपका, जहाँ किसी आ, जहाँ आवेदन किसी अधीनस्थ न्यायालय से कोई मामला या अपील अंतरित करने के लिए है, वहाँ यदि उच्च न्यायालय का समाधान हो जाता है कि ऐसा करना न्याय के हित में आवश्यक है, तो वह आदेश दे सकता है कि जब तक आवेदन का निपटारा ना हो तब तक के लिए अधीनस्थ न्यायालय की कार्रवाइयाँ इस निबंधनों पर जिन्हें अधिरोपित करना है उच्च न्यायालय ठीक समझे रोक दी जाएंगी। यानी कि जो न्याय के उद्देश्यों के लिए आवश्यक है कि मामले को ट्रांसफ़र किया जाए, ठीक है, ठीक है, ऐसा न्यायालय की राय है। अब वहाँ पे क्या है कि जब निचली कोर्ट की कार्रवाइयाँ हैं वो तब तक के लिए रोक दी जाएंगी जब तक कि उसका निपटारा नहीं हो जाता उस आवेदन का। ठीक है, ये हो गया आपका। उसके बाद उपधारा सात, उपधारा सात क्या कहता है कि जहां उपधारा एक अधीन आदेश देने के लिए आवेदन खारिज कर दिया गया है, वहां यदि उच्च न्यायालय की राय है कि आवेदन तुच्छ तंग करने वाला है तो उसको भी यहाँ पे एक हज़ार रुपये से अंधी, जैसे ऊपर हमने पढ़ा था, ठीक है ना, चार सौ छः में भी एक हज़ार रुपये तक का है। सुप्रीम कोर्ट को जब वहाँ पे लगता है कि आवेदन तुच्छ तंग करने वाला है, उसी प्रकार से यहाँ पे बताया गया है कि यहाँ पे यदि आवेदन तुच्छ तंग करने वाला है कि आप पर किसी को परेशान करने के लिए क्या कर रहे हैं, आवेदन कर रहे हैं कि एक न्यायालय से दूसरे न्यायालय में भटकता रहे हो, तो यहाँ पे यदि न्यायालय को लगता है तो आपको एक, आप पर एक हज़ार रुपये तक का जुर्माना लगा सकता है। ये एक हज़ार से अधिक नहीं होगा, एक हज़ार रुपये ही यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद ये वाला क्लॉज आपका यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस धारा की कोई बात 197 के अधीन सरकार के किसी आदेश पर प्रभाव डालने वाली न समझी गई, ठीक है। तो 197 के तहत जो आदेश किया जाता है सरकार के द्वारा उस पर कोई इफेक्ट नहीं डालेगी ये 407, ठीक है। इतनी बात आपको ध्यान रखनी है। 197 में क्या जजेस के बारे में है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जाके 197 के बारे में उसको मैं पढ़ा चुका हूँ। अब आप बात आती है 408 की। मामलों अपीलों को अंतरित करने की शक्ति किसको, सेशन न्यायाधीश को, ठीक है। तीन लोगों को यहाँ पे पावर बताई दी गई है, किसको किसको। सबसे पहला आता है आपका सुप्रीम कोर्ट, दूसरा आता है हाई कोर्ट और तीसरा आता है सेशन न्यायालय को, ठीक है। सेशन कोर्ट को यहाँ पे पावर बता दी गई है, ठीक है। तीन लोगों को यहाँ पे बताई गई कि आप मामले को ट्रांसफ़र कर सकते हैं।
तो जब कभी किसी सेशन न्यायाधीश का प्रतीत कराया जाता है कि न्याय के उद्देश्यों के लिए समीचीन है, यानी इंड्स ऑफ जस्टिस के लिए जरूरी है कि इस उपधारा के अधीन आदेश दिया जाए, तब वह आदेश दे सकता है कि कोई विशिष्ट मामला उसके सेशन खंड में एक दंड न्यायालय से दूसरे दंड न्यायालय को अंतरित कर दिया जाए, यानी कि उसके नीचे जो काम करने वाले जितने भी मजिस्ट्रेट हैं वो क्या किया जाए, एक मजिस्ट्रेट की कोर्ट से दूसरे मजिस्ट्रेट की कोर्ट में मामले को ट्रांसफ़र कर दिया जाए, तो क्या किया जाएगा, मामले को ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। दूसरा आता है कि सेशन न्यायाधीश निचले न्यायालय की रिपोर्ट पर या हितबद्ध पक्षकार के आवेदन पर या स्व प्रेरणा से भी कार्रवाई कर सकता है। जिस प्रकार से हाई कोर्ट कर सकता था ना, उसी प्रकार से सेशन न्यायालय भी कर सकता है। ठीक है, तीन तरह यहाँ पे कर सकता है, या तो निचली कोर्ट की रिपोर्ट आएगी या हितबद्ध पक्षकार या इंटरेस्टेड पार्टी जो भी होगी वो क्या करेगा, आवेदन करेगा। तीसरा आता है कि या फिर स्वयं से कर सकता है, सुओ मोटो भी यहाँ पे क्या किया जा सकता है, आवेदन किया जा सकता है, ठीक है ना, ऑन इनिशिएटिव पे। उसके बाद धारा 407 के उपधारा 3, 4, 5, 6, 7 और 9 के उपबंध इस धारा के उपधारा 1 के अधीन आदेश के लिए सेशन न्यायाधीश के आवेदन के संबंध में वैसे ही लागू होंगे जैसे उपधारा 407 के उपधारा 1 के अधीन आदेश के लिए उच्च न्यायालय के संबंध में, यानी कि ये जितनी उपधारा बताई गई है ना, ये कहाँ की 403, 407 की, तो धारा 407 में अभी हमने जितनी धाराएं पढ़ी ये सभी धाराएं यहाँ पर भी अप्लाई हो जाएंगी सेशन न्यायालय के से संबंधित मामले में। यदि सेशन न्यायाधीश क्या कर रहा है, मामले को ट्रांसफर कर रहा है, तो वहाँ पर भी ये सारी चीज़ें अप्लाई हो जाएंगी। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ यहाँ का डिफरेंस है कि 407 में और 406 में एक हज़ार रुपये तक का जुर्माना लगा रहा था, यहाँ पे ढाई सौ रुपये तक का है, ठीक है ना, बहुत कम है, दो सौ पचास रुपये तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। मामले क्या है, ये तुच्छ तंग करने वाले आवेदन किए जा रहे हैं। तो उसके बाद आता है सेशन न्यायाधीश द्वारा मामलों और अपीलों को वापस लिया जाना, यानी कि मामले और अपील को क्या किया जा रहा है, वापस बुलाया जा रहा है कि एक काम करो वापस भेज दो हमारे पास। तो सेशन न्यायाधीश अपने अधीनस्थ किसी सहायक सेशन न्यायाधीश या मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट से कोई मामला या अपील वापस ले सकता है, या कोई मामला या अपील जिसे उसने हवाले किया है वापस मंगा सकता है। अब यहाँ पे क्या किया जाएगा, सेशन न्यायालय कोई था, ठीक है, एक सेशन न्यायाधीश था जिसने किसी मामले को या फिर अपील को एक मजिस्ट्रेट से दूसरे में, मान लीजिए यहाँ पे ट्रांसफ़र कर दिया था, इसको दे दिया था कि मामले को आप इस पर ट्रायल करें, आप इसका जो भी आगे कार्रवाई है वो करें। अब यहाँ पे क्या आता है, 400 नहीं ये बात करता है कि जो मामले को इसने इसको दिया गया था ना, वो क्या कर सकता है, वापस इसको बुला सकता है कि भैया एक काम करो, जो मामला भेजा था ना वो उसको हमारे पास स्वयं फिर से भेज दो, ठीक है, तो वापस मंगा सकता है। कहाँ से मंगा सकता है, या तो सहायक सेशन न्यायाधीश से मंगा सकता है, ठीक है, असिस्टेंट सेशन जज होते हैं, ये उनको भेजा था तो उसके उससे पास से अपने मामले को वापस मंगा रहा है, या फिर मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट सी जी एम का कोर्ट है वहाँ से अपने अब मामला है या फिर अपील है उसको अपने पास बुला सकता है। दूसरा सब क्लॉज क्या कहता है, दूसरा सब सेक्शन कि अपर सेशन न्यायाधीश के समक्ष मामले का विचारण या अपील सुनवाई प्रारंभ होने से पूर्व किसी समय सेशन न्यायाधीश किसी मामले या अपील को जिसे उसे उसने अपर सेशन न्यायाधीश के हवाले किया था, यानी कि जिसको भी मामला भेजा था ना, किसी भी, चाहे अपर सेशन न्यायाधीश हो, सहायक सेशन न्यायाधीश हो, मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट हो, किसी को भी दिया गया हो, सभी से क्या कह सकता है, मामले को वापस बुला सकता है, मामला हो, अपील हो। तो यहाँ पे अब सुन, अपील की सुनवाई प्रारंभ होने से पूर्व भी क्या कर सकता है, मामले को वापस बुला सकता है अपर सेशन न्यायाधीश से। अब तीसरा आता है कि जहाँ सेशन न्यायाधीश कोई मामला उपधारा एक उपधारा दो के अधीन क्या किया, वापस मंगाता है, वापस लेता है, तो वहाँ पे या तो मामले को क्या कर सकता है, स्वयं अपने विचारण कर सकता है, या फिर उस अपील को स्वयं सुन सकता है, या उसे विचारण की सुनवाई के लिए संहिता के उपबंधों के अनुसार दूसरे न्यायालय के हवाले कर सकता है। यानी कि जहाँ से उठाया तो उसको दूसरे कोर्ट में भेज सकता है, या फिर मामले को स्वयं उसका विचारण कर सकता है, ठीक है, तो कुछ भी कर सकता है वो सेशन न्यायाधीश। अब यहाँ पे न्यायिक मजिस्ट्रेटों द्वारा मामलों को वापस लिया जाना। अब ऊपर सेशन न्यायाधीश था वापस बुला रहा था, अब यहाँ पे चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट है, ठीक है। चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट ने क्या किया है, अपने अधीनस्थ किसी मजिस्ट्रेट को मामले भेजे, अब उसको क्या कर सकते हैं, वापस ले सकता है कि मामले को क्या कर दो, वापस कर दिया जाए। तो यहाँ पर भी वही चीज़ अपना सकता है कि या तो स्वयं कर सकता है या फिर किसी और को डायरेक्शन कर सकता है, ठीक है। तो कोई न्यायिक मजिस्ट्रेट किसी मामले के उपधारा एक सौ बानवे के उपधारा दो के अधीन किसी अन्य मजिस्ट्रेट के हवाले किया है, यानी कि जो आप देखेंगे सेक्शन 192 वहाँ पे क्या करता है कि मामले को हवाले करता है, उसको दे देता है, अपने अधीनस्थ न्यायालय को भेज देता है। तब वहाँ पे भेज तो दिया है, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पे कर, क्या कर दिया जाएगा कि इसको मामले को वापस बुला लिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद अब कार्यपालक मजिस्ट्रेट द्वारा मामले अपने अधीनस्थ मजिस्ट्रेट के हवाले किया जाना या वापस लिया जाना, यानी कि अभी तो, तो हमने जो जुडिशियल मजिस्ट्रेट थे ना उनको देख रहे थे अपन, अब यहाँ पे एक चीज़ और जोड़ दिए, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट, ठीक है। अब एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट, एक बात बताइए, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट जो होता है, कार्यपालक मजिस्ट्रेट, वो दंड न्यायालय के सम दंड न्यायालय है कि नहीं है, ठीक है। एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की कोर्ट दंड न्यायालय है या नहीं है, आप इतना मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे, ठीक है, यदि आप पढ़ रहे हैं तो। तो यहाँ पे एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के बारे में यहाँ पे बताया गया है, आप इसकी हेडिंग पढ़ सकते हैं, इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है। और यहाँ पे एक चीज़ और कि धारा 408, 409, 410 या 411 के अधीन कोई आदेश करने वाला सेशन न्यायाधीश मजिस्ट्रेट ऐसा आदेश करने के अपने कारणों को अभिलिखित करेगा, यानी कि जो भी मामले को भेज रहा है, अपने पास बुला रहा है, तो उसके जो भी कारण होंगे उसमें सारी चीज़ें यहाँ पे नोट करेगा, अभिलिखित करेगा। तो I hope आपको ये पूरा ट्रांसफ़र से रिलेटेड मैटर समझ में आया होगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले लेक्चर पे, जहाँ पे हम बात करेंगे दंडादेश का निष्पादन कैसे होता है, निलंबन, परिहार, लघुकरण, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये निलंबन, परिहार, लघुकरण, ठीक है, इसी को हम कवर करेंगे।
और यहाँ पे 413 तो आप देख ही सकते हैं, ठीक है। 413 में क्या है कि यहाँ पे दंड यानी कि मृत्यु दंड दिया जाता है सेशन न्यायालय के द्वारा, तो उसको कंफर्म करने के लिए 368 के तहत भेजा जाता है, ठीक है। 366 में, 368 में कंफर्म करता है, उसके बाद यहाँ से डेथ वारंट सेंड करता है इस, इसको कि आप मृत्युदंड दे सकते हैं, हाई कोर्ट भेजता है यहाँ से, ठीक है। ये चार सौ आठ हो चार सौ चौदह में, चार सौ तेरह, चार सौ चौदह में उच्च न्यायालय द्वारा दिए गए मृत्यु दंडादेश का निष्पादन है, ठीक है ना। एक बोनस के रूप में पढ़ लो, थोड़ा सा ही है। तो यहाँ पे यदि हाई कोर्ट ने मृत्यु दंड दिया है तो स्वयं तो भाई कहेगा ही नहीं, एक चलो इसको मृत्यु लटका दो इसको, ठीक है। तो यहाँ पे भी सेशन न्यायालय क्या करेगा, सेशन न्यायालय को भेजेगा कि आप सेशन न्यायालय क्या करें, इसका, इसको क्रियान्वयन कराएं, यानी कि इसका एग्जीक्यूशन कराएं मृत्युदंड का। उसके बाद आता है आपका 415। 415 कहता है कि उच्च न्यायालय की अपील की दशा मृत्युदंड के निष्पादन मुलतवी किया है, यानी कि हाई कोर्ट में अपील कर दी गई मृत्युदंडादेश की, तो वहाँ पे जब तक अपील निकट निपटा नहीं जाता हाई सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, तब यहाँ पे जो दंडादेश का निष्पादन है उसको रोक दिया जाएगा, मुलतवी कर दिया जाएगा। अब यहाँ पे एक चीज़ और है कि गर्भवती महिला, अब गर्भवती महिला है उसको मृत्युदंड दे दिया गया है, तो वहाँ पे यदि देखा जाएगा कि भाई जो औरत है वो गर्भवती है, इसको क्या किया जाए, इसको जो मृत्युदंड दिया गया था उसको आजीवन कारावास में चेंज कर दिया जाए, तो वहाँ पे आजीवन कारावास दे दिया जाता है। ये रहा आपका पूरा निष्पादन से संबंधित धाराएँ। अब यहाँ पे हम लघुकरण और निलंबन से संबंधित अगले लेक्चर में पढ़ने वाले हैं, तो तब तक के लिए मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।